गुण मोने बच्चों, हिंदी के ओनलाइन क्लास में सभी टैंथ क्लास के बच्चों का स्वागत है जैसा कि हमारा तीन नमबर का एक टॉपिक चल रहा था जिसे टॉपिक के अंदर दो टॉपिक कंप्लिट हो चुके थे एक था हमारा कारक और दूसरा था काल ठीक है अब तीसरा जो उसके अंदर टॉपिक आने वाला है वो बच्च है यानि ये टॉपिक तीन नमबर का इसलिए बच्चों क्योंकि इसमें से एक ही प्रेश्ण में तीन चीज़े पूछी जाती है यानि आपको एक सेंटेंस दे दिया जाएगा और उस सेंटेंस के अंदर आपसे ये पूछा जाएगा कि प्रस्तोत वाके के अंदर कौन सा कारक है, कौन सा काल है और कौन सा बाच्च है तो आप बच्चों को इसी लिए इस topic को username में पढ़ाया जा रहा है कि आप लोग इसको ध्यान से समझें और तीन नम्बर आपके बिलकुल पक्के करें कोशिश यह करें कि आप लोगों के तीन नम्बर आजाएं और इसके लिए आपको मेरी बात ध्यान से सुननी होगे तो हमने दो चीजों के बारे में आपको बता दिया कारक क्या होते हैं क्रिया का संबन्द अन्य पदों से बताने वाले जो चिन होते हैं उनको कारक बोलते हैं काल क्या होता है क्रिया की होने का समय जो बताता है उसको अपन काल कहते हैं के क्रिया से ही क्योंपन ले रहे हैं क्योंकि इसमें क्रिया की मुख्य भूमिका होती है क्योंकि लेकर रूप में हम कारे से ही पता लगता है कि काम अब हो रहा है भूत में होगा या भविश में होगा तो ऐसी स्थिती में हमें ये ध्यान रखना है कि क्रिया के रूप से ही अंदर 22 होते हैं, हिंदी में 3 हो जाते हैं, क्लियर, अब आप बच्चों को ध्यान से समझना है, तो देखिए सबसे पहले परिवाशा, देखिए आपको जितनी भी चीजे पढ़ाई जा रहे हैं, उनकी परिवाशा जरूर याद रखें, क्योंकि कई वारे एक्जामनर परिवाशा को भी देता है, तो आप लोग परिवाशा को बिलकुल ना भूले, परिवाशा को आपको बिलकुल याद रखना है, तो आपको ध्यान रखना है, परिवाशा अगर देखें, तो बाक में प्रियुक्त किरिया रूप, देखिए, ध्यान से समझना, किरिया कर्ता कर्म या भाव किरिया किरिया है तो यह किरिया रूप किस के अनसार आया है किसके अंसार आया है, करता के अंसार आया है, कर्म के अंसार आया है, या भाब के अंसार आया है, किसके अंसार आया है, इसका बोध जो कारक कराते हैं हमके, कौन कराते हैं, कारक, कारकों से ही हमें संबंध पता लगता है, मैंने अभी बाप को बताया था, किरिया का संबंध ब पदों से बता रहे हैं, हमको कैसे पता लगेगा कि ये करता के अंसार आई है, ये कर्म के अंसार, तो उन कारक चिन्नों से बता लगता है, तो उन कारक चिन्नों को ही अपन क्या बोलते हैं, बाच बोलते हैं, किलियर, यानि आपको बाच में ये दियान रखना है कि किरिया जो पहच्णने पर आप बाच को आसानी से पहचाल लेंगे. कैसे देखिए? मैंने आपके सामने तीन उधारान लिखे हैं. सबसे पहले अपन बेखे हैं. पहले उधारन में लिखा है, लड़का दूद पीता है. साम आने इसी चीज है, लड़का दूद पी रहा है. पुलिंग, ठीके, अब हम नेक्स्ट चीज देख रहे हैं, कि इन दोनों के आधार पर, वचन और लिंग के आधार पर हम देखें कि किरिया किस के अंसार आई है, सभावे के करता के अंसार आई है, और जब करता के अंसार किरिया आ रही है, करता के अंसार क्या रही है, किरिया वाच। ठीक है कौन सा वाक्य हो गया करत्री वाच। इसी तरह से हम दूसरे सेंटेंस को देखें राम ने चाय पी अब यहां भूई पी नहीं किरिया है है न लेकिन पी को अगर आपन देखें देखिये पी को अगर आप एक वचन है ठीक है वचन हम से दिशन्क भई है इसके बाद दूसरी स््थिती देखें कि लिंग कौन सा है तो यह संख़ाग सिद्वलिस और फोर निकल रहे हैं ठीक है ना कॉन सा निकल रहा है इस त्रीa निकल रहा है अब जब हमें ये पता लग रहा कि पीना क्रिया यहां पर इस्त्री लेंगे तो अब हम देखें राम के अंसार तो हो नहीं सकती क्योंकि राम स्वयम यहां पर क्या है पुरलिंग है कौन सा है पुरलिंग है ना कौन सा है पुलिंग है ना अब एसी इस्तिती में यहां आपका रांतों हो नहीं सकता, तो अब हम क्या करें, अब हम क्या करें, कैसे पता लगाएं, तो हम देखते हैं, चाय. अब चाय जो होता है दूसरा रह गया कर्म कड़ता हो गया कड़ता के अंसार हमारी किरिया का प्रियोग नहीं हुआ तो हम कर्म को देखते हैं तो कर्म यहां पर चाय जो शब्द है वो इस्त्री लिंग है और सवावी कहें पी जो शब्द आया है वो चाय के अंसार आया है अब चाय के अंसार फी शब्द आने के कारण यहां पर यह जो आपकी पीना किरिया हुई वो किसमे जाएगी इस्त्री लिंग में गई है अब इस्त्री लिंग में जाने के कारण इसको हम किसके अंसार प्रियोक कर रहे हैं कर्म के अंसार तो यह हो जाएगा कर्म बाच यानि यहां किरिया के इस रूप से हमको कर्म का वो दो रहा है किरिया जो है वो किसके अंसार प्रियुक तो रही है कर्म के अंसार यहां किरिया किसके अंसार प्रियुक तो रही ती करता कि अंसार तीसरी स्थिति में हम देखें एकवचन और आकारान कैसी है? आकारान आपको दियान रखना है भाब बाच्च में हमेशा सदेव, क्रिया जो है आकारान, पुर्लिंग और एकवचन में ही मिलेगी और इसके साथ इसमें एक निशेद होगा हर कार के लिए माना करेगा, negative बात करेगा तो ऐसी इस्तिती में भाब बाच के अंसर भाब के अंसर किरिया का प्रियोग कर रहे है किसके अंसर भाब के अंसर तो तीसरी स्तिती में आपका हो गया कि किरिया किसके अंसर आई है भाब के अंसर आई है तो भाब बाच हो जाएगा कौनसा बाच हो जाएगा भाब बाच तो ये तीन इस्तिती हुई बच्चों ध्यान रखना है आपको कि पहली इस्तिती में आपका ये था कि किरिया का रूप जो आया है वो किस के अंसार आया है तो पहले रूप में हमने देखा किरिया का जो रूप आया है वो कर्ता की अंसार आया था तो सभाविक है वहे बात की जो होगा वो कर्तरी बाच होगा क्रिया का दूसरा रूप अगर हम देखें कि क्रिया का जो दूसरे सेंटेंस में हमने देखा कि क्रिया का रूप करता की अंसार नहीं आ रहा वलकि किस की अंसार आ रहा है कर्म की अंसार आ रहा है नहीं कर्म के अंस्वार आता है तो ऐसी स्थिती में आपका जो किरिया रूप होगा वो आकारांत एक वचन और पुर्लिंग होगा सदेव तो ऐसी स्थिती में आपका कौन सा बाच्च होगा भाब बाच्च होगा और कौन सा आकारांत होगा ठीके अब नेक्स्ट चीज अगर आपन देखें तो भो चीज निकल के आती है देखिए अब हमने पड़ा किरिया के बाच्च को समझ लिया अब इसके वेदों को अगर देखा जाए तो देखिए बाच्च कितने प्रकार के होते हैं आप लोगों को मैंने अभी आपको बताया था जश्ट थोड़ी देर पहले कि इंगलिश के अंदर वाच्च जो होते हैं वो दो होते हैं इंगलिश के अंदर वाच्च आपके दो होते हैं लेकिन हिंदी संस्क्रत में बाच्च तीन होते हैं तो अगर हम बाच्च के भेद पढ़े वच्चो तो देखिए बाच्च ज इसको अपन वॉइस बोलते हैं तो बाच्च जो होते हैं हिंदी में तीन प्रकार के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं तीन हिंदी में बाच्च तीन प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के होते हैं ठीक है वच्चो आप लोग ध्यान से देखें हिंदी में वाच्च तीन प्रकार के होते हैं कौन-कौन से होते हैं अगर हम देखें तो नमबर एक, नमबर दो और नमबर तीन नमबर एक में आपका आजाता है कर्तरी वाच्च कर्त्री वाच नमबर दो में आपका आजाता है कर्म वाच कर्म वाच और नमबर तीन में आपका आजाता है भाव वाच भाव वाच देखिए वच्चों अभी मैंने आपको एक्जामपल बताए थे पहले ये नाम जो रखे गएं वो किरिया के उस रूप के आधार पर बताए गए हैं जिस आधार अभी हमने थोड़ी देर पहले परिवासा पड़ी थी किरिया के जिस रूप से हमें ये पता लगे किरिया जो है वो कर्ता के अंसार आ रही है, कर्म के अंसार आ रही है या भाब के अंसार आ रही है उसको अपन उसका बोट कराने वाले को अपन बाच्च कहते हैं अब यहां यह चीज जिससे इस पर शोगी उसी के आधार पर हमने किरिया के उस रूप को हमने बाच का नाम दे दिया कर्तरी बाच, कर्म बाच और भाब बाच कौन से हो गए? याईनि अगर किरिया कर्ता के अंसार आती है तो कर्तरी बाच हो जाएगा किरिया कर्म के अंसार आती है तो कर्म बाच्च हो जाएगा और किरिया भाब के अंसार आती है तो भाब बाच्च हो जाएगा आप बच्चों को ये चीजे ध्यान रखनी है कि किरिया किस के अंसार आ दिये उसी के अंसार उसका नाम रखा गया है अगर किरिया कर्ता के अंसार आती है तो कर्तरी बाच, किरिया कर्म के अंसार आती है तो कर्म बाच और किरिया अगर कर्ता भाव के अंसार आती है तो भाव बाच ठीके बच्चो अब अगर हम अपनी स्तिती को देखें प्रतेक के वारे में एक एक के वारे में विस्तृत बात करें तो देखिए ध्यान से सबसे पहले आपका आजाता है करत्री वाच तो देखिए कर्त्री वाज अगर इसकी definition बनाए, इसकी परिवाषा बनाए तो क्या बनती है? अभी मैंने आपको बताये था कर्ता की आंसार, अब अगर हम इसकी परिवाषा लिखना चाहे तो क्या बनेगी देखिए? कर्त्री वाज तो देखिए ध्यान रखना ये तीनों के तीनों जो भेद है वो बाक्यों के भेद के अंतरगत भी आते हैं यानि किरिया के अधार पर बाक्यों को तीन भागों में बाटा गया है कर्तरी बाच, कर्म बाच और भाब बाच अब देखिए बाक्यों में प्रयुक्त किरिया यदी करता के लिंग लिंग और वचन के अंसार आती है लिंग और वचन के अंसार आती है तो वहां कर्तरी बाच चो होता है कर्तरी बाच होता है देखिए बच्चो मैंने आपको बताया के बाक्यों में प्रयुक्त किरिया हम किरिया के ही वारे में अभी तक आपको बताया है मैंने किरिया के जिस रूप से हमें ये पता लगे किरिया किस के अंसार आ रही है कर्ता के अंसार कर्म के अंसार या भाब के अंसार तो मैंने आपको कर्तरी वाज की परिवाशा में लिखाया कि भाग में प्रियुक्त क्रिया यदि कर्ता के अंसार आती है स्वभाविक सी बात है कर्ता के लिंग और बचन के अंसार दो चीजें ध्यान रखनी है लिंग और भचन अगर करता कि लिंग और भचन के अंसार क्रिया आती है तो वहे बाग कि आपका कौन सा होगा करतिरी वाच होगा कौन सा बाग क्यों होगा करतिरी वाच होगा जैसे मैंने लिखा राम पुस्तक पढ़ रहा है राम पुस्तक पढ़ रहा है ठीके वच्चो मैंने लिखा है राम पुस्तक पढ़ रहा है आप ध्यान से देखें पुस्तक शब्द को अगर आप देखें तो पुस्तक यहाँ पर क्या होता है स्त्रीलिंग होता है ठीके और राम को अगर अपन देखें तो राम क्या होता है, पुरलिंग होता है, कौन सा होता है, पुरलिंग होता है, अब हम स्तिती को देखें, किरिया को पहचानने की कोशिश करें, किरिया इस्त्रीलिंग है किरिया इस्त्रीलिंग है, तो देखिए पड़ा, आकारांत शब्दार है आकारान से इसपष्ट हो रहा है पुर्लिंग है इस्त्रिलिंग नहीं है तो इस्त्रिलिंग नहीं होने के कारण पुस्तक के अंसार तो क्रिया आई नहीं है किसके अंसार आई है राम के अंसार आई है किसके आपका किसमे जाएगा करत्री बाच्च में एक बात और आप बच्चे ध्यान रखें जितनी भी अकर्मक क्रियाए होंगी यानि अगर बाग के सकर्मक नहीं है अकर्मक है तो 101 परसेंट उसमें आपकी जो बाच्च होगा वो करत्री बाच्ची होगा जैसे मैंने लिखा देखिए मैंने लिखा वहे खेल रहा है अब इस पच्च रूप से या हम किसी पुरलिंग के बारे में बात कर रहे हैं अगर इसके स्तान पर मैं लिख देता है राम खेल रहा है तो सभावे के आपको पता लग रहा है कि किरिया किसके अंसार आ रही है खेलने की किरिया किसके अंसार आ रही है राम के अंसार आ रही है राम यहां पर काम करने वा है तो यह कड़ता हो गया तो इसलिए यहां पर कौन सा वाच हो गया कड़तरी वाच अगर मैं लिखता सीत सीता खेल रही है अब देखिए automatic change हो गई ना किरिया link बदलते ही किरिया में परिवर्टन हो गया हो गया ना कर्तरी वाच्चे लेकिन यहाँ पर राम की जगे हमने सीता को रखा link भी बदल गया link बदलने से स्त्री लिंग हो गया करता भी आपका स्त्री लिंग है काम करने वाला सीता हो गई सीता के अंसार हमने किरिया को बदल दिया ऐसी स्तिती में आपका कौन सा हो जाएगा करतरी वाच क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पर मैंने कर्म के अंसार किरिया को नहीं लगाया वालकि किस के अंसार लगा बच्चों करता की अंसर, अब जब करता की अंसर किरिया को लगाते हैं, तो वहाँ आपका कौन सा वाच चोता है करत्री वाच ठीके आपको ध्यान रखना है ऐसे ही मैंने लिखा वहे रो रहा है तो ध्यान से देखें वच्चों आप रोना किरिया हो रही है वहे के अंसार पुर्लिंग की बात का अगर मैं कहूं राम रो रहा है तो राम के अंसार रो रहा है क्योंकि पुरलिंग की बात हो रही है है ना करत्री बाचों कि अगर मैंने कहा होता है कि सुनीता सुनीता रो रही है सुनीता सुनीता रो रही है सुनीता रो रही है तो देखिए आप स्वते ही किरिया जो है उसका link बदल चुका है करता के अंसार करता जब राम था तो आकारांत आ रही थी पुरलिंग आ रही थी जब सुनीता हो गई तो इस तरी link में बदल गई तो आप बच्चों को ध्यान रखना है जब भी किरिया का रूप करता के अंसार आएगा तो वहाँ पर आपका कौन सा होगा करत्री बाच होगा कौन सा होगा करत्री बाच होगा परिवासा आप नोट कर ले एक्जामपल आप लोट कर ले उसमें एक नोट और डाल लेना कर्म के अंसार अगर किरिया अकर्मक होती है तो कर्त्री वाच में ही मानी जाती है ठीके सकर्मक में भी कर्त्री वाच हो सकता है ठीके लेकिन अकर्मक में तो सदेव आपको क्रिया जो मिलेगी वो कैसी मिलेगी कैसी मिलेगी कर्त्री वाच अब नेक्स्ट जो इसका वेद आता है वो आता है आपका कर्मवाच अब भी हमने पढ़ा किरिया का रूप अगर करता के अंसार होता है करत्रीवाच कर्म के अंसार किरिया का रूप है तो यहाँ पर हम लिखेंगे भाख में प्रयोक्त किरिया बाक में प्रयुक्त किरिया यदी बाक में प्रयुक्त किरिया यदी किसके अंसार आए? सभावी के सर ने कर्म लिखा है तो कर्म के अंसार? यदी कर्म के लिंग और वचन के अंसार आए कर्म के लिंग और वचन के अंसार आए के अनुसार आए तो वहाँ कर्म वाच्च होता है थीक है वच्चो आप को यह चीज ध्यान रखनी है पहले हमने पड़ा करता के अनुसार राहे तो कर्तरी वाच अब यहां राहे किस के अनुसार? कर्म के अनुसार कर्म के अंसार क्या आना चीए लिंग और वच्चन आना चीए तो लिंग और वच्चन अगर कर्म के अंसार आता है तो वहाँ आपका हो जाएगा कर्म बाच जैसे मैंने लिखा राम ने राम ने पुस्तक पढ़ी ठीके तो यहां सोते पढ़ना किरिया जो है वो पुस्तक क्या अंसार है रामू ने चाय पी देख लीजिए आ रहा है ना अब मैंने लिखा सीता ने आम खाया अब देख लीजिए आकारांत है किरिया है ना बच्चों हाकारांत है ना पुर्लिंग आ रही है अब पुर्लिंग सीता तो इस्त्रिलिंग है सर सीता तो इस्त्रिलिंग पुर्लिंग कैसे अगई पुर्लिंग यहां मारू ही बच्चा के यहां आम आ रहो है और आम जो होँ है उपुर्लिंग होँ है उ इस तरी लिंग नियोव है तो यह कारन यहां पे हम कौन के अंसार लगा रहे हैं कर्म के अंसार किरिया लगा रहे हैं भाई के लिंग और भचन के अंसार किरिया लगा रहे हैं तो यहां मारें यहां पे का आएगो आम जो है गई आम के अंसर किरिया है गई तो यह मारे यहां पर कौन सा बाच है कर्म बाच कौन सा बाच है बच्चो कर्म बाच और इस कर्म बाच के वारे में सेश जो आपको विश्त्रित अध्यान कराया जाएगा नेक्स्ट विडियो में कराया जाएगा इतना जो है कर्म बाच और भाबा